नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी कक्षा आठ है संसाधन एवं विकास की किताब है भूगोल। कक्षा आठ की भूगोल जो है वह संसाधन एवं विकास के नाम से है और इसका जो पाठ नंबर दो है यह है भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव संसाधन। काफ़ी लंबा पाठ है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव संसाधन, इन सब चीज़ों के बारे में हम चर्चा करेंगे। इससे पहले आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पर हम चर्चा पहले कर चुके हैं और कई वीडियो यहाँ पर हमारे प्लेलिस्ट में हैं। संबंधित क्लास से संबंधित बच्चे अपना ज्ञानवर्धन करने के लिए आप, आप हमारे प्लेलिस्ट पर आकर के देख सकते हैं और प्लेलिस्ट में देखेंगे कि छः सात आठ नौ के यहाँ पर अनेक वीडियो आपको एन सी आर टी किताबों पर मिलेंगे, जो छः सात आठ नौ के लिए तो उपयोगी हैं ही हैं, साथ में उन प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने वाले लोगों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो अनेक प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेते हैं, क्योंकि छः सात आठ नौ सबने पढ़ा होता है और सबके सिलेबस में यह छः सात आठ नौ का जो सामाजिक विज्ञान या नहीं जीके का पोजीशन होता है वो होता ही होता है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आप लोग छः सात आठ नौ दस तो पढ़े ही हैं, इसीलिए प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग ले रहे हैं। आप लोगों को तभी ये लगता है कि जब प्रश्न आता नहीं है तो ये प्रश्न कहाँ से आ गया। अगर देखें तो हम छः सात आठ नौ दस से दो हज़ार इक्कीस बाईस में काफ़ी प्रश्न पूछे गए हैं। उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर छः सात आठ नौ दस के N C R T base पर चर्चा की जा रही है। आइए चर्चा शुरू करें। तंजानिया अफ्रीका के एक छोटे से गांव में मांबा। तंजानिया एक देश है, अफ्रीका का एक देश है। वहाँ एक छोटे से गांव में क्या है, मांबा पानी लाने के लिए प्रातः शीघ्र उठती है, बहुत दूर जाना पड़ता है और कुछ घंटे के बाद लौटती है। इसके उपरांत वह घर के कार्यों में अपनी माँ का हाथ बटाती है, अपने भाइयों की बकरियों का देखभाल में मदद करती है। उसे पूरे परिवार के पास उसके पूरे परिवार के पास छोटी झोपड़ी और चारों ओर चट्टानी भूमि का एक भाग है। मांबा के पिता कठिन परिश्रम के बाद कुछ मक्का और सेम मक्का और सेम ही उगा सकते हैं। फिर।
भी यह उनके परिवार के लिए साल भर के लिए खाने के लिए पर्याप्त नहीं है। पीटर न्यूजीलैंड के एक भेड़ पालन परिवार भेड़ पालन प्रदेश के मध्यवर्ती भाग में रहता है, जहां उसका परिवार ऊन प्रक्रमण करने का कार्य चलाता है, ऊन प्रक्रमण करने का कार्य चलाता है, मतलब ऊन निकालने का कार्य करता है। और प्रतिदिन जब पीटर स्कूल से लौटता है, वह अपने चाचा को अपनी भेड़ों की देखभाल करते हुए देखता है। उनका भेड़ों का बाड़ा कुछ दूरी पर पहाड़ी में लगे एक विस्तृत घास के मैदान पर स्थित है। वहाँ नवीनतम औद्योगिकी का उपयोग किया जाता है और वैज्ञानिक विधि से इसका प्रबंध किया जाता है। पीटर का परिवार जैविक कृषि द्वारा सब्जियां उगाता है। माम्बा और पीटर दो विभिन्न स्थानों में रहते हैं और उसके जीवन व्यतीत करने में बहुत अंतर है। यह विभिन्नता भूमि की गुणवत्ता, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति, प्राणियों और प्रौद्योगिकी के उपयोग के कारण की भिन्नता के कारण है। इन स्थानों का एक दूसरे से भिन्न होने का कारण इस प्रकार के संसाधनों की उपलब्धता है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि विश्व का जो जनसंख्या है वह तीस प्रतिशत भूमिखंड में ही नब्बे प्रतिशत जनसंख्या रहती है और सत्तर प्रतिशत जो भूमि है ये इसमें या तो बहुत कम जनसंख्या रहती है या वन इत्यादि है। आप लोगों को पता होगा कि जैसे कि यहाँ पर टोटल अगर पृथ्वी में बात करें तो लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग में जल है और इकहत्तर प्रतिशत भाग में जल है तो उनतीस प्रतिशत भाग में स्थल खंड है। लेकिन जो ये स्थल खंड है इसके भी तीस प्रतिशत भाग में आपके लगभग नब्बे प्रतिशत लोग रहते हैं। नब्बे प्रतिशत लोग मात्र तीस प्रतिशत भूस्थल में रहते हैं, जबकि जो सत्तर प्रतिशत भूमि है उसमें मात्र दस परसेंट लोग रहते हैं। ये भूमि के विभिन्नता के कारण ही हुआ है। आइए चर्चा करते हैं भूमि के विषय में। यहाँ पर क्या समझाने का प्रयास किया गया है। कक्षा आठ में भूमि के बारे में हम क्या समझ सकते हैं, यहाँ पर चर्चा करते हैं। भूमि महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में भूमि भी शामिल है। भूपृष्ठ के कुल क्षेत्रफल का लगभग तीस प्रतिशत भाग भूमि है। यही नहीं, इस थोड़े से प्रतिशत के भी कुछ सभी भाग आवास योग्य नहीं है। जो ये तीस प्रतिशत है, इसमें से भी कई जगह आवास योग्य भूमि नहीं है। मुख्यतः भूमि और जलवायु के भिन्न भिन्न लक्षणों के कारण विश्व के विभिन्न भागों जनसंख्या का वितरण असमान पाया जाता है। उबड़ खाबड़ स्थलाकृति पर्वतों के तीव्र ढाल जल जलाक्रांत संभावित निम्न क्षेत्र, मरुस्थल क्षेत्र एवं सघन वन क्षेत्र सामान्यतः विरल अथवा निर्जल है। अब ये जो भूमि है इसमें भी कुछ ऐसे स्थान है जैसे उबड़ खाबड़ भूमि है या स्थलाकृति है, मतलब स्थल कुछ इस प्रकार के हो, पर्वतों का तीव्र ढाल है जहाँ पर रहना क्या है, घर बनाना, खेती करना कठिन काम होता है। जलाक्रांत जलाक्रांत संभावित कहने का मतलब है कि जहाँ पर जल का जल का आक्रमण रहता है, एक तरीके से हम कहते हैं जल की अधिकता रहती है या नहीं, दलदल क्षेत्र हो चुका है जो ऐसे क्षेत्रों में। और मरुस्थल आप जानते हैं, मरुस्थल या फिर सघन वन क्षेत्रों में भी क्या रहता है, बहुत कम लोग रहते हैं या ना के बराबर लोग रहते हैं। उर्वरक मैदानों और नदी घाटियों के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध है, इसलिए वे स्थान विश्व के सघन बसे हुए हैं। जबकि नदियों के किनारे क्या है कि भूमि भी उर्वरक है और लोग भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में बसे हुए हैं और इसीलिए जनसंख्या कहाँ पाई जाती है, नदियों के किनारे किनारों में, मैदानों में। आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया का साल्जबर्ग यहाँ पर चित्र दिया गया है। आगे हम चर्चा करें भूमि उपयोग। भूमि का उपयोग किस प्रकार से किया जाता है? भूमि का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे कृषि, वानिकी, खनन, सड़कों और उद्योगों की स्थापना के लिए किया जाता है। कक्षा आठ वालों से प्रश्न पूछा जा सकता है, भूमि का उपयोग किस लिए किया जा सकता है, किसके लिए किया जाता है? भूमि का उपयोग कृषि है, वानिकी है और खनन है, सड़कों एवं उद्योगों की स्थापना के लिए किया जाता है। साधारणतः इस भूमि उपयोग कहते हैं। साधारणतः इसे क्या कहते हैं? भूमि उपयोग कहते हैं। अगला प्रश्न पूछा जा सकता है, भूमि उपयोग किसे कहते हैं? जब कृषि, वानिकी, खनन, सड़कों आदि बनाने के लिए भूमि का उपयोग करते हैं तो इसे भूमि उपयोग कहते हैं। क्या आप माम्बा और पीटर के परिवारों के भूमि उपयोग के विभिन्न तरीकों की सूची बना सकते हैं? बिल्कुल आप लोग बना सकते हैं। जहां माम्बा चट्टानी क्षेत्रों में रहती थी और उसके घर परिवार के लिए काफ़ी कठिनाइयाँ थी, शायद माम्बा स्कूल भी नहीं जाती थी, वहीं पीटर आराम से स्कूल जाता था, जबकि उनका परिवार जैविक कृषि करता था और साथ ही साथ वह भेड़ पालन में भी बकरियों के जो भेड़ थे उनके ऊन का भी व्यापार करते थे। स्थिति काफ़ी अच्छी थी कुल मिलाकर के पीटर की। भूमि का उपयोग भौतिक कारकों द्वारा निर्धारित किया जाता है, जैसे स्थलाकृत मृदा, जलवायु, खनिज और जल की उपलब्धता, मानवीय कारक जैसे जनसंख्या और प्रौद्योगिकी भी भी भूमि उपयोग प्रतिरूप के महत्वपूर्ण निर्धारक हैं। भूमि का उपयोग अनेक कारकों से निर्धारित किया जाता है, जैसे स्थलाकृति है, वहाँ की मिट्टी है, वहाँ की जलवायु है, वहाँ के खनिज हैं और वहाँ का जल है, मानवीय कारक है मतलब वहाँ पर लोग कितने हैं और यहाँ जनसंख्या प्रौद्योगिकी का उपयोग भी प्रतिरूप महत्वपूर्ण निर्धारक है। मतलब जनसंख्या होगी, प्रौद्योगिकी होगी प्रौद्योगिकी होगी तो निश्चित तौर पर भूमि का उपयोग और बेहतरीन ढंग से प्रयोग किया जाएगा। स्वामित्व के आधार पर भूमि भूमि निजी भूमि और सामुदायिक भूमि में बांटा जा सकता है। प्रश्न पूछा जा सकता है, सामुदायिक आधार पर भूमि को कितने भागों में बांटा जा सकता है? दो भागों में बांटा जा सकता है, निजी भूमि और सामुदायिक भूमि। निजी भूमि व्यक्तियों की स्वामित्व की होती है, जबकि सामुदायिक भूमि समुदाय के स्वामित्व की होती है। निजी भूमि क्या होती है? निजी भूमि किसी एक व्यक्ति की होती है, जबकि सामुदायिक भूमि पूरे समाज की होती है। सामान्य रूप से इसका उपयोग समुदाय से संबंधित व्यक्तियों के लिए किया जाता है, जैसे चारा, फलों का औषधि बूटियों को एकत्रित करना। इस सामुदायिक भूमि को साझा संपत्ति संसाधन भी कहते हैं। प्रश्न पूछा जाता है कि साझा संपत्ति संसाधन किसे कहते हैं? सामुदायिक भूमि को क्या कहते हैं? साझा संपत्ति संसाधन कहते हैं। जनसंख्या और उसकी मांग सदैव बढ़ती रहती है, लेकिन भूमि उपलब्धता सीमित है। जनसंख्या और उसकी मांग तो बढ़ती रहती है, लेकिन भूमि सीमित है, मतलब जो है उतना ही है। स्थान के अनुसार भूमि की गुणवत्ता में अंतर होता है। लोगों के सामुदायिक भूमि पर व्यापारिक क्षेत्र बनाने, नगरीय क्षेत्रों में घर बनाने और ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि योग्य भूमि का विस्तार करने के लिए अनाधिकृत हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया है। आज देख रहे हैं आप लोग, जनसंख्या विस्फोट होने से जहां लोगों ने नगरों में घर बनाना शुरू कर दिया है और साथ ही साथ सामुदायिक भूमि में भी क्या कर दिया है, हस्तक्षेप कर दिया है, उसमें भी अपना कार्य करना शुरू कर दिया है। तो इससे क्या हो रहा है, प्रतिरूप व्यापक परिवर्तन आज हमारे समाज में सांस्कृतिक परिवर्तनों को दर्शाता है। वर्तमान में कृषि निर्माण संबंधी गतिविधियों के प्रसार के कारण निम्नीकरण, भूस्खलन।
मृदा अपरदन, मरुस्थलीकरण पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा क्या है वर्तमान में? तो वर्तमान में कृषि और निर्माण संबंधी गतिविधियों के प्रसार के कारण निम्नीकरण है, भूस्खलन है, मृदा अपरदन है, मरुस्थली पर्यावरण है, ये सब क्या है, पर्यावरण के लिए खतरा है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर चार तरीके से भूमि उपयोग समय के अनुसार परिवर्तित होता गया है। शुरू में आप देख पा रहे होंगे यहाँ छोटी छोटी झोपड़ियाँ हैं या नहीं जो घर हैं वो झोपड़ी के रूप में है और व्यक्ति जो है किसान हल लेके जा रहा है। निश्चित तौर पर बैलों से यह खेत जोतता होगा और साथ ही साथ आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं है और दूसरे जगह आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि ये लोग ट्रैक्टर से खेती कर रहे हैं और घर भी इनके इससे ज़्यादा बेहतर है। कहीं ना कहीं गाँवों का बसना प्रारंभ हो गया है और गाँव में सड़क की सुविधा एवं अन्य सुविधाएँ यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। जबकि तीसरा यहाँ पर जो चित्र है, यह एक शहर का चित्र है। यहाँ पर अनेक रोडें एक दूसरे से मिल रही हैं और गाड़ियाँ बस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और घरों को आप देख सकते हैं, अनेक मंजिलों में यहाँ पर घर हैं और साथ ही साथ यहाँ पर कृषि भूमि क्या है, बहुत कम दिखाई दी है। जैसे यहाँ पर कृषि भूमि वन काफ़ी अच्छी मात्रा में थे, अब यहाँ पर वन और कृषि भूमि शहरों में क्या रह गई है, काफ़ी कम रह गई है। चौथी स्थिति है मेट्रोपॉलिटन शहर की है, जहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि काफ़ी भीड़ भाड़ है और जो मकान है आप देख सकते हैं कितने ऊँचे ऊँचे हैं, काफ़ी ऊँचे ऊँचे मकान हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो घर बने हैं वो एक सीध में बने हैं और निश्चित तौर पर यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि ये मकान काफ़ी ऊँचे ऊँचे बने हुए हैं। और भीड़ आप देख सकते हैं, गाड़ियाँ, बस इस तरीके से यहाँ पर प्रदूषण अगर फैलता है तो यहाँ से प्रदूषण बाहर जाना थोड़ा कठिन होगा, क्योंकि ऊँची ऊँची जो मकान बने होते हैं उनकी दीवारें, हवा उनसे पास कम होती है, इसीलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं गाँव की अपेक्षा शहरों में प्रदूषण की मात्रा अधिक रहती है। इसके बाद भूमि संसाधन एवं संरक्षण, भूमि का संरक्षण कैसे कर सकते हैं इसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। बढ़ती जनसंख्या तथा इसकी बढ़ती मांगों के कारण वन भूमि कृषि योग्य भूमि का बड़े पैमाने पर विनाश हुआ है। जनसंख्या के बढ़ने से क्या हुआ है कि जो वनों की भूमि थी उसे कृषि का भूमि बनाने के लिए, उसमें खेती करने के लिए वनों का विनाश हुआ है। इससे इस प्राकृतिक संसाधन के समाप्त होने का डर हो गया है। इसलिए विनाश की वर्तमान दर को अवश्य रोकना चाहिए। वनारोपण, भूमि उद्धार, रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों का विनियमित उपयोग किया जाना चाहिए और उपयोग तथा अतिचारण पर रोक आदि भूमि संरक्षण के लिए प्रयुक्त प्रमुख तरीके हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है कि वन संरक्षण के लिए या भूमि संसाधन के संरक्षण के लिए प्रमुख उपाय क्या हैं। हमें वृक्ष लगाने चाहिए, भूमि को अच्छा बनाने के तरीके अपनाने चाहिए और रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों का विनियमित उपयोग तथा अतिचारण पर रोक लगाना चाहिए और भूमि संरक्षण में प्रयुक्त सामान्य तरीके अपनाने चाहिए। आइए आगे चर्चा करते हैं। मृदा मृदा के पृष्ठ पर दानेदार कणों, मृदा किसे कहते हैं? यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है। पृथ्वी के पृष्ठ पर दानेदार कणों के आवरण की पतली परत मृदा कहलाती है। प्रश्न पूछा जाएगा मृदा किसे कहते हैं? पृथ्वी के जो ऊपरी आवरण है उसकी पतली परत है उसे क्या कहते हैं? मृदा कहते हैं, मिट्टी कहते हैं। यह भूमि से निकटता से जुड़ी हुई है। स्थल रूप मृदा के प्रमुख प्रकार को निर्धारित करता है। मृदा का निर्माण चट्टानों से प्राप्त खनिजों और जैव पदार्थ से होता है। यहाँ पर भूस्खलन के बारे में समझाया गया है। इससे पहले हम मृदा के बारे में समझने का प्रयास करेंगे कि मृदा के बारे में क्या समझाने का प्रयास किया गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर मृदा परिच्छेदिका सबसे ऊपर ह्यूमस और वनस्पति के साथ ऊपरी मृदा है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सबसे ऊपरी परत जो है वहाँ पर वनस्पति उगती है और मृदा की क्या है ऊपरी परत है। उसके बाद बालू, गाद, कले जिससे भी ये बना होता है ये उपमृदा यहाँ पर दर्शाया गया है। अब सही चट्टानी पदार्थ मतलब जब चट्टान में टूट फूट हुई वो पदार्थ नीचे दब गया और जनिक जनक चट्टान मतलब जो भी चट्टान यहाँ पर था वो यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है। शब्द आया है अपक्षय। अपक्षय मतलब ताप दाब या ताप दाब या तुषार के कारण किसी भी चट्टान में जब टूट फूट हो जाती है तो उसे अपक्षय कहा जाता है। अपक्षय मतलब चट्टान में टूट फूट चाहे वह तापमान परिवर्तन या तुषार क्रिया, पेड़ पौधे, प्राणियों या मनुष्य के क्रियाकलापों द्वारा अनावृत शैलों का टूटना क्या है, अपक्षय कहलाता है, क्षय कहलाता है। तथा भूमि में पाए जाने वाले खनिजों से होता है। यह अपक्षय की प्रक्रिया के माध्यम से बनती है। खनिजों के जैव पदार्थों का सही मिश्रण मृदा को उपजाऊ बनाता है। केवल एक सेंटीमीटर मृदा को बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। आप देख पा रहे होंगे मृदा के विषय में यहाँ पर मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक, मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक जलवायु, तापमान, वर्षा, अपक्षय, ह्यूमस निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। नंबर दो, समय मृदा परिच्छेदिका की मोटाई को निश्चित करता है। नंबर तीन, वनस्पति, प्राणी जात और सूक्ष्म जीव ह्यूमस निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। नंबर चार, उच्चावच, तुंगता और ढाल मृदा के संचय को निर्धारित करते हैं। नंबर पाँच, जनक शैल, रंग, गठन, रासायनिक गुणधर्म, खनिज मात्रा, प्रागम्यता को निर्धारित करते हैं। तो दोस्तों ये थे मृदा के विषय में चर्चा। अब मृदा निर्माण के कारक के विषय में हम देख सकते हैं। भारत में अगर देखें तो हम जलोढ़ मृदा है, काली मिट्टी है, लाल मिट्टी है, लेटेराइट मिट्टी है, मरुस्थलीय मृदा है, पर्वतीय मिट्टी है। ये प्रमुख मिट्टियाँ हैं भारत की, जलोढ़, काली, लेटेराइट और मरुस्थलीय एवं पर्वतीय मिट्टी यहाँ पर मुख्यतः पाई जाती हैं। यहाँ विभिन्न प्रकार के मृदाओं की एक एक मुट्ठी एकत्रित कीजिए और निरीक्षण कीजिए कि वे एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न हैं। मृदा निर्माण के कारक, मृदा निर्माण के कारकों के विषय में अगर हम बात करें तो मृदा निर्माण के मुख्य कारक जनक शैल का स्वरूप और जलवायु कारक होता है। हमने अभी ऊपर देखा था कि सबसे नीचे क्या था, जनक शैल। तो मृदा निर्माण का मुख्य कारक क्या होता है, जनक शैल ही होते हैं। मृदा निर्माण के अन्य कारक क्या होते हैं, स्थलाकृति है, जैव पदार्थ है और भूमिका भूमिका और मृदा निर्माण के संगठन में लगा समय अलग अलग स्थानों में ये भिन्न भिन्न होता है। आगे हम चर्चा करें मृदा मृदा का निम्नीकरण और संरक्षण के उपाय। मृदा अपरदन को क्षीणता मृदा संसाधन के लिए दो मुख्य खतरे हैं। मानवीय और प्राकृतिक दोनों ही कारकों से मृदा का निम्नीकरण हो सकता है। मृदा के निम्नीकरण में सहायक कारक वनोन्मूलन, अतिचारण वनोन्मूलन, अतिचारण और साथ ही साथ रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के अत्यधिक उपयोग, वर्षा दोहन, भूस्खलन और बाढ़ हैं। मृदा संरक्षण की कुछ विधियाँ निम्न हैं।
आगे आप देख सकते हैं मृदा संरक्षण के जो विधियां हैं उस पर चर्चा की जाएगी। माल्च विधि, मल्च बनाना मतलब पौधे पौधे के बीच अनावृत भूमि जैसे जैव पदार्थों के प्रवाल से ढक जाती है, इससे मृदा में आर्द्रता रुकी रहती है। मतलब जो ये पौधे होते हैं इनके बीच में आर्द्रता क्या होती है, नमी रुकी रहती है। इससे पौधे का क्या होता है, जो भूमि होती है वो प्रवालों से ढक जाती है। मतलब पौधे के बीच में अनावृत भूमि जैव पदार्थ और प्रवाल से ढक जाती है, इससे मृदा की आर्द्रता रुकी रहती है। मल्च बनाना मतलब इससे क्या होता है, आ, आपके आर्द्रता रुकी रहती है पौधे की। उसके बाद है वेदिका फार्मा, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे चौड़े समतल सोपान और वेदिका तीव्र ढालों पर बनाए जाते हैं। चौड़े समतल मैदान और ये आप देख पा रहे होंगे पहाड़ी पर या नहीं, पहाड़ों में जो खेती की जाती है वहाँ और चौड़े मैदानों पर वेदिका फार्म बनाए जाते हैं ताकि सपाट स्तर पर फसल उगाने के लिए उपलब्ध हो। इनसे पृष्ठीय प्रवाह और मृदा अपरदन कम होता है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि वेदिका फार्म क्या है। चौड़े समतल सोपान और अथवा वेदिका तीव्र ढालों पर बनाए जाते हैं ताकि सपाट स्तर पर उगने वाले फसल उगाने के लिए उपलब्ध हो जाए। अगला पॉइंट है इसमें सम समोच्च रेखी जुताई। समोच्च रेखी जुताई आप यहाँ पर देख रहे थे अभी तक। एक पहाड़ी ढाल पर समोच्च रेखी के समानांतर जुताई ढाल के नीचे बढ़ते जल के एक प्राकृतिक अवरोध का निर्माण करती है। उसके बाद है रक्षक मेखलाएं। तटीय क्षेत्रों में, शुष्क प्रदेशों में रक्षक मेखलाएं क्या होती हैं, अपक्षय को रोकने के लिए वृक्ष कतारों में लगाए जाते हैं ताकि मृदा अपरदन रोका जा सके। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये तटीय क्षेत्रों में क्या होता है, वृक्षों को रक्षा के लिए लगाया दिया जाता है ताकि मृदा के अपरदन से वृक्ष क्या कर ले, एक तो जमीन को जकड़े रखते हैं, नंबर दो चीज वहाँ कटाव अगर होता है तो इनकी जड़ें क्या होती हैं, उसे पकड़े रखती हैं। अगला है समोच्च रेखी रोधिकाएँ। समोच्च रेखी रोधिकाएँ बनाने के लिए पत्थरों, घास, मृदा का उपयोग किया जाता है। रोधिकाओं के सामने जल एकत्रित करने के लिए खाइयाँ बन जाती हैं। इसके बाद एक क्रियाकलाप दिया है, आप चाहें तो किताब में पढ़ सकते हैं कक्षा आठ वाले। और ये थी आज मृदा के विषय में चर्चा। उसके बाद चट्टान बांध। चट्टान बांध भी क्या है, यह जल के प्रवाह को कम करने के लिए बनाए जाते हैं। यह नालियों की रक्षा करते हैं और मृदा क्षति को रोकते हैं। बीज की फसल उगाना और वर्षा दोहन में मृदा को सुरक्षित रखने के लिए अलग अलग समय पर भिन्न भिन्न फ़सलें एकांतरित कतारों में उगाई जाती है। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में उपयोग ये जल के विषय में दिया गया है। जल के विषय में हम आ, कल चर्चा करेंगे निश्चित तौर पर। आज हमने जो चर्चा की वो मृदा के विषय में की और साथ ही साथ यहाँ पर एक भूस्खलन के बारे में आपके किताब में दिया गया है। आप इस वीडियो को रोक करके या स्क्रीन शॉट ले करके देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या चीज़ें दी गई हैं। वीडियो काफ़ी लंबा होते जा रहा है दोस्तों, आप लोग अगर इसको पढ़ना चाहें तो देख सकते हैं। ये प्रतिरोधी दीवार जो सड़कों के किनारे बनाई जाती है कि ऊपर से भूस्खलन न हो, इसके लिए ये बनाई जाती है। और जबकि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये भूस्खलन से किस प्रकार से वहाँ पर सारी चीज़ें क्षतिग्रस्त हो गई हैं, टूट फूट हो गया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। आप हमारे साथ बने रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई में व्यस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।